नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
तीसरी बार मुख्यमंत्री बने हेमंत सोरेन। झारखंड में तीसरी बार हेमंत सरकार का आगाज हो गया है। हेमंत सोरेन ने गुरुवार की राज्य के 13वें मुख्यमंत्री के रूप में पद और गोपनीयता की शपथ ली। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने उन्हें राजभवन के दरबार हॉल में शपथ दिलाई। शपथ ग्रहण के बाद हेमंत सोरेन ने मंत्रालय में जाकर पदभार भी संभाल लिया है। हेमंत अब 8 जुलाई को विधानसभा में विश्वास मत हासिल करेंगे और 9 को अपने मंत्रिमंडल का विस्तार करेंगे। इससे पहले राज्यपाल ने गुरुवार दोपहर 12 बजे हेमंत सोरेन को राजभवन बुलाकर मुख्यमंत्री के रूप में मनोनीत करते हुए सरकार बनाने का न्योता दिया। हेमंत के साथ उनकी पत्नी सह गांडे विधायक कल्पना सोरेन, कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर और पूर्व मंत्री सत्यानंद भोक्ता राजभवन पहुंचे। सरकार बनाने का न्योता मिलने के बाद शुरू में यह बात सामने आ रही थी कि मुख्यमंत्री 7 जुलाई को शपथ लेंगे। यही बात झामुमो के नेताओं ने मीडिया को भी बताई, लेकिन अचानक शाम 4:30 से 5 बजे के दौरान शपथ ग्रहण का निर्णय लिया गया। इसके बाद अकेले हेमंत सोरेन ने 4:50 पर मुख्यमंत्री पद की शपथ ली है। पूर्व मंत्री आलमगीर समेत 3 पर चार्जशीट दायर। राज्य सरकार के ग्रामीण विकास विभाग के पूर्व मंत्री आलमगीर आलम, उनके पीए संजीव लाल और संजीव के नौकर जहांगीर आलम के खिलाफ ईडी ने गुरुवार को विशेष अदालत में चार्जशीट दायर की है। 3000 करोड़ के प्रोसीड ऑफ क्राइम में ईडी की यह तीसरी चार्जशीट है। ईडी ने मनी लॉन्ड्रिंग में गिरफ्तार तीनों आरोपियों पर चार्जशीट के साथ ही 4 करोड़ की अचल संपत्ति भी अस्थायी तौर पर जब्त की है। ईडी ने जो संपत्ति जब्त की है उसमें संजीव लाल के द्वारा बरियातू में खरीदा गया 2000 स्क्वायर फीट का मकान, पत्नी रीता लाल के नाम पर पुदांग में खरीदी गई 8.60 डिसमिल जमीन और जहांगीर आलम के द्वारा खरीदे गए 50 लाख के फ्लैट भी शामिल है। ईडी के अनुमान के मुताबिक जिन अचल संपत्तियों को जब्त किया गया उनकी कीमत 4 करोड़ के करीब है। इससे पहले ईडी ने ग्रामीण विकास विभाग के पूर्व चीफ इंजीनियर बिंद्र राम, उनके भाई आलोक रंजन, पत्नी राजकुमारी देवी, पिता गेंदा राम समेत अन्य के खिलाफ पहली चार्जशीट की थी। परिस्थितियां जैसी भी हो विकास में बाधा नहीं आने देंगे मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री पद की शपथ लेने के बाद हेमंत सोरेन ने प्रोजेक्ट भवन में पत्रकारों के सवालों के जवाब दिए। मुख्यमंत्री ने आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर पूछे गए सवाल पर कहा है कि हम राजनीतिक दल के लोग हैं, चुनाव तो आते जाते रहते हैं, परिस्थितियां चाहे जैसी भी हो विकास कार्य में प्रभाव नहीं पड़ने देना उनका उद्देश्य है। इसके लिए ही सरकार बनती है, शपथ लेते हैं, इसे वह पूरा कर पाए ये कोशिश होगी। सीएम ने कहा है कि सभी चीज़ें आगे बढ़ेंगी। सीएम ने कहा कि आप लोगों ने सरकार बनने के बाद प्राकृतिक और राजनीतिक आपदा देखी है, इसके बावजूद सरकार मंजिल तक पहुंचने में कामयाब होगी।
cm Hemant Soren खुद मंत्रालय से निकलते वक्त ड्राइविंग सीट संभालते नजर आए। बगल में पत्नी सह गांडे विधायक कल्पना सोरेन बैठी थी। कल्पना ने कहा है कि हेमंत सोरेन ने ड्राइविंग सीट संभाल ली है और अब तेजी से राज्य का विकास होगा। इससे पहले मंत्रालय में हेमंत ने कुछ जरूरी फाइलों को निपटाया है। प्रभु जगन्नाथ की रथ यात्रा 7 को सुरक्षा में 1000 जवान तैनात। रांची के जगन्नाथपुर में रथ यात्रा 7 जुलाई को निकाली जाएगी। रांची पुलिस की ओर से रथ यात्रा को लेकर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए जा रहे हैं। सुरक्षा के मद्देनजर मेला परिसर और उसके आसपास में 1000 जवानों को तैनात किया जाएगा। महिला और पुरुष दोनों पुलिसकर्मियों की तैनाती की जाएगी। इसके अतिरिक्त डीएसपी और इंस्पेक्टर स्तर के कई अधिकारियों को भी मेले की सुरक्षा में लगाया जाएगा। एसएसपी ने बताया है कि सीसीटीवी के अलावा 4 ड्रोन कैमरे के जरिए रथ मेला की निगरानी की जाएगी। मेला परिसर में विवाद या फिर अप्रिय घटना को रोकने के लिए 3 दर्जन से ज़्यादा पुलिस कर्मियों को सादे लिबाज में भी तैनात किया जाएगा। एसएसपी ने कहा है कि मेले के दौरान अगर कोई व्यक्ति विवाद उत्पन्न करता है तो ऐसे लोगों से सख्ती से निपटा जाएगा। चोर व बदमाशों पर भी पुलिस की पैनी नजर रहेगी। मेला को लेकर धुरवा इलाके की ट्रैफिक व्यवस्था में भी बदलाव किया जाएगा। Jharkhand में आज और कल अच्छी बारिश के आसार। राजधानी और आसपास के क्षेत्रों में शुक्रवार और शनिवार को अच्छी बारिश होने का पूर्वानुमान व्यक्त किया गया है। इस दौरान 1-2 जगह पर भारी बारिश हो सकती है। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार अगले 2 दिनों में मानसून राजधानी समेत पूरे राज्य पर सक्रिय रहेगा। शुक्रवार को राज्य के संताल परगना और आसपास के जिलों में कहीं कहीं भारी बारिश होने का येलो अलर्ट भी जारी किया गया। बता दें, रांची के शहरी क्षेत्र में पिछले 24 घंटे के दौरान केवल 9.2 मिलीमीटर बारिश हुई है, जबकि शहरी क्षेत्र से सटे विभिन्न इलाकों में अच्छी बारिश हुई है। टाटी जिले में 16.7 और कांके में 16.4 मिलीमीटर बारिश हुई है। सहायक आचार्य का मॉडल आंसर जारी। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने गुरुवार को Jharkhand प्रारंभिक विद्यालय इंटर प्रशिक्षित सहायक आचार्य संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा का मॉडल उत्तर जारी कर दिया है। पहली से पाँचवीं के सहायक आचार्य के पद पर नियुक्ति के लिए यह परीक्षा 12 जून से 22 जून तक आयोजित की गई थी। आयोग ने परीक्षा से संबंधित औपबंधिक उत्तर कुंजी और अबंधित उत्तर कुंजी जारी करते हुए उस पर आपत्ति मांगा है। आपत्ति दर्ज करने के लिए लिंक वेबसाइट पर जारी कर दिया गया है। अभ्यर्थी 8 जुलाई तक आपत्ति दर्ज कर सकते हैं। आयोग ने स्पष्ट किया है कि सभी पेपर की औपबंधिक उत्तर कुंजी के विरुद्ध ऑनलाइन आपत्ति दर्ज करने के लिए एक मौका ही दिया जाएगा। धनबाद में एक साथ 6 ठिकानों पर ईडी की दबिश। ईडी ने राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन में गड़बड़ी कर आय से अधिक संपत्ति अर्जित करने के आरोपी प्रमोद कुमार सिंह और उसके 6 सहयोगियों के ठिकाने पर गुरुवार को सुबह एक साथ दबिश दी है। प्रमोद कुमार सिंह के खिलाफ 8 जून 2016 को धनबाद एसीबी में पीई दर्ज की गई थी। प्रमोद के खिलाफ आय से अधिक संपत्ति अर्जित करने और गड़बड़ी के अलग अलग 2 मामले रांची और धनबाद एसीबी में चल रहे हैं। बता दें, झरिया पीएचसी में संविदा कर्मी प्रमोद कुमार सिंह के खिलाफ आय से अधिक संपत्ति अर्जित करने का आरोप लगा था। जांच में सत्यता पाए जाने के बाद एसीबी ने एफआईआर दर्ज की थी।
वित्त रहित शिक्षा कर्मियों की बैठक आज। वित्त रहित स्कूल इंटर कॉलेज के शिक्षक कर्मचारियों की बैठक शुक्रवार को रांची में होगी। बैठक में इन्हें राज्य कर्मी का दर्जा देने, बढ़े हुए अनुदान की राशि के प्रस्ताव को मंत्रिपरिषद में भेजने और एक सप्ताह से इंटर कॉलेज में सीट वृद्धि के संचिका को मुख्यमंत्री के पास जो लंबित पड़ी है उस पर अविलंब अनुमोदन की मांग को लेकर वित्त रहित शिक्षा संयुक्त संघर्ष मोर्चा आंदोलन की रणनीति बनाएगा। बैठक में इंटर कॉलेज के प्राचार्य, संस्कृत विद्यालय, मदरसा विद्यालय और उच्च विद्यालयों के प्रधानाचार्यों के साथ शिक्षक प्रतिनिधि शामिल होंगे। मोर्चा के नेताओं रघुनाथ सिंह, अरविंद सिंह का कहना है कि 2021 से राज्य कर्मी का दर्जा देने और वेतन देने के संचिका कार्मिक विभाग में लंबित है। मामला विधानसभा में ध्यानाकर्षण, अल्प सूची और तारांकित प्रश्न के तहत कई बार उठे हैं। सरकार ने जवाब भी दिया है कि कार्रवाई चल रही है, लेकिन 3 साल हो गए पर आज तक कार्मिक विभाग ने कोई कार्रवाई नहीं की है। एम्स की तर्ज पर खुला रहेगा रांची रिम्स। रिम्स प्रबंधन ने बुधवार को कार्यकारिणी समिति की 34वीं बैठक कर कई निर्णय लिए हैं। बैठक में मरीजों की सुविधाओं को प्राथमिकता दी गई है। इन सभी निर्णय को शासी परिषद के अध्यक्ष सह स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता द्वारा अनुमोदित दिया गया। जिन पारित प्रस्तावों को अनुमोदित दिया गया है उनमें एम्स की तर्ज पर रिम्स प्रत्येक शनिवार को सुबह 9 बजे से दोपहर 2 बजे तक खुला रखना प्रमुख रहा। वहीं इसी बीच सभी इमरजेंसी सुविधाएं मरीजों को मिलेगी। इसके अलावा एमआर डॉक्टरों से सिर्फ शनिवार को दोपहर 2 बजे के बाद ही मिल सकेंगे। अन्य दिनों एमआर का प्रवेश ओपीडी एवं आईपीडी में वर्जित रहेगा। सभी चिकित्सीय भंडार शनिवार को भी शाम 5 बजे तक खुला रहेंगे। सहायक पुलिसकर्मियों को राजभवन घेराव से रोका। सेवा अस्थायी करने समेत अन्य मांग को लेकर गुरुवार दोपहर में राजभवन का घेराव करने निकले Jharkhand सहायक पुलिस प्रदेश एसोसिएशन के सदस्यों को मोराबादी में ही भारी सुरक्षा व्यवस्था के बीच पुलिस ने रोक दिया है। मोराबादी मैदान से दिन के 1 बजे निकले सहायक पुलिसकर्मियों को उपायुक्त आवास से पहले की गई बैरिकेडिंग पर रोक लिया गया। एसोसिएशन के नेताओं एवं सदस्यों को राजभवन में नए मुख्यमंत्री के शपथ ग्रहण का हवाला देकर आगे बढ़ने से रोका गया। इसके बाद बेमियादी आंदोलन कर रहे सहायक पुलिसकर्मी वहीं सड़क पर बैठ गए और नारेबाजी शुरू कर दी। इधर बैरिकेडिंग के पास राजभवन मार्च को लेकर सहायक पुलिसकर्मियों के डटे रहने की जानकारी मिलने के बाद गृह एवं आपदा प्रबंधन विभाग के विशेष सचिव रांची के सिटी एसपी राजकुमार मेहता, ग्रामीण एसपी मौके पर पहुंचे हैं। धन्यवाद।